जेहंत नमस्कार दोस्तों मैं विरार चोदरी स्वाइद करता हूँ आपके अपने यूटूब चैनल कमांडो कीड में दोस्तों SSE GD का आपने स्कोर देख लिया हुगा आपका स्कोर कार्ड आ गया है जिन्होंने नहीं देखा वो भी SSE की official साइड पर जाकि अपना स्कोर कार्ड देख सकते हैं स्कोर कार्ड आपने देखा होगा जितने भी बच्चे जो मेरी academic है मैं आपको बता दूँ अधिकतर बच्चों के नंबर पलस ही हुए हैं मैं आपके उन में से कुछ उधारन भी community post भी डाल दूँगा अगले वीडियो में आपको 100 से जादा बच्चों के दिखा भी दूग अगर आप में से भी कोई बच्चा तो जरूर कमेंट बॉक्स में बताना लेकिन अधिकतर बच्चों के नंबर पलस हुए हैं अब मैं आपको बता दूँ कि पहले ही मैंने बोला था कि आपका पेपर में आपने कितने गल्थ सवाल किया है या सही किया है इसका कोई ज़्या दूसरा बच्चा तो दूसरी सिप्ट में उसके लगबग 15 नंबर पलस हुए हैं नॉर्मलाजेशन में और कुछ बच्चे इसे हैं जिनके 18 नंबर भी पलस हुए हैं कईयों के 23 नंबर भी पलस हुए हैं लेकिन मैसिमम मैंने जो नंबर बड़े वे देखे हैं ज्यादा त सकती है देखू जिस हिसाब से नॉर्मलाजेशन को अगर मैं देखूंगी ज्यादा तर बच्चों की जो नंबर बड़े हैं साथ से आट नंबर दस नंबर आट नंबर दस नंबर और मैंने पहले भी बोला था एक बार फिजिकल के समय भी कि जिन बच्चों के बराबर नंबर थे 120 नंबर फिजिली कटोप थी उसके 120 नंबर थे निरास हो रहा था मैंने बोला था जुरूरी नहीं है आपके कितने भी नंबर बढ़ सकते हैं 14 नंबर बढ़ गए जी फाइनल मेट का हगदार हो रहा है तो अब कितनी जा सकती है ससे जीडी की फाइनल मेट और मे मेडिकल के लिए ठीक है मेडिकल के लिए ज्यादा तर जगह से यकिन राजियों की बात कर रहा हूं आपको भी समझ में आरगा जैसे राजस्तान हरियाना यूपी अएंपी दिल्ली माराश्ट्र आपका हिमाचल प्रदेश उतराखंड उतर प्रदेश इन राजियों से बा है क्योंकि एक क्यूशन इस बार दो नंबर का है लेकिन क्यूशन के आदार पर देखे तो तीन यह उपर बढ़िए और इतना बढ़ना तो लाजमी है क्योंकि जो फाइनल मेड पिसली बार आप देखोगे तो जिस भी स्ट्रेट कि फिजिकल की जो कट्टोप आई थी उसम हर एक जगह से 10-12-12 नंबर का फरक था इन राजियों में 10-12 या 14 नंबर का फरक तो हर जगह से था तो इस वार अगर हम कांकडों को बदल दे तो 10 की जगह 20 हो सकता है और 12 की जगह 24 हो सकता है तो उस हिसाब से एकर हम देखा जाए तो 6 नंबर तो आराम से उपर बढ़ेंगी कि नॉर्मलाजेशन के हर एक बच्चे के नंबर बड़े हैं इसलिए ये कटोप उपर पहले पैदान पे तो चली जाएगी जाएगी इसमें कोई संदे नहीं है अब फाइनल मेड कितनी इसी बढ़ सकती है अगर आपके अभी भी जो फिजीले कटोप आई है उससे अगर अ एमपी हो गया या यूपी हो गया आपका बिहार हो गया उत्राखंड हो गया हिमाचल परदेश हो गया हरियाना हो गया दिल्ली हो गया या राजस्तान एमपी यूपी बिहार उत्राखंड हिमाचल परदेश हरियाना या मान के चलिए दिल्ली हो गया माराष्ट्र हो गया अ यहां तो कटो मान के चलो लाड़ लोगर आप जनल केटेगी से बिलोंग करते हो तो आपके कम से कम बारा पलस नंबर होने चाहिए या 14 नंबर पलस होने चाहिए फाइनल मेट तक पहुंचने में लेकिन एक चीज हमेशा ज्यान रखना अगर आपके इससे भी कम नंबर है इस सकता है कि फाइनल मेट के आज पास अगर सीटे बढ़ा दी तो तो यह कटोप अपने आप ही नीचे गिड़ जाएगी पोस्ट और वेकेंसी बढ़ जाएगी तो कटोप नीचे आ जाएगी समझ गए और लाड़ लो हाँ एक चीज और जिन भी बच्चों का फीजिकल हो गय सकते हैं अब नीचे दिये गए नंबर पर कोल कर सकते हैं अब आपको रिमेडिकल के लिए समय नहीं मिल रहा है ठीक है रिमेडिकल के लिए समय नहीं मिल रहा है अगर आपको कोई भी मेडिकल पॉइंट मिल गया तो आप सीधे बहार हो जाओगे मौका नहीं मिलेगा और ब उपर जा सकती है जिस आप से नर्मलाजिशन में नंबर बड़े हैं उस हिसाथ क्यादार पर बता रहा हूं जनल केटेगरी से इन राजिशे अब जो बाकी जो राजिए वहां पर भी पाइल मेड तो नॉर्मली आठ से दस नंबर तो आप मान के से लिए बाकी जो राजिए व यहां से इतना जंप तो करेगी ही करेगी इसमें कोई संदे नहीं है लाट लो जै हिंद जै भारत